नमस्कार किसान भाइयों, मैं एस के विश्वकर्मा स्वागत करता हूं हमारे और आपके अपने YouTube channel S K all knowledge में। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं कि गेहूं के लिए सबसे बेस्ट खाद कौन सा है, गेहूं में सबसे अच्छा खाद कौन सा डालें जिससे हमारे गेहूं में जो है एक पौधे से लगभग 10 से 12 कल्ले बन जाएं। तो बहुत ही बेस्ट खाद मैं लेकर आया हूं किसान भाइयों। आप इसे डलवाने से आपके गेहूं की फसल जो है इतना अच्छा उत्पादन देकर जाएगी कि आप यही कहेंगे कि इतना अच्छा उत्पादन कभी देखने को नहीं मिला है। तो चैनल पर पहली बार है, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और पास वाली बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट जानकारी हम अपने किसान भाइयों को देते रहें। किसान भाइयों, gehun ke liye NO1 khad है। आप इस खाद को डलवाने से लगभग 10 से 15 दिन में जो है गेहूँ में इतने कल्लों का फुटा होगा कि आप गिनते गिनते थक जाएंगे। बहुत ही बेस्ट खाद है और इनमें 3 प्रकार का आयरन जो है किसान भाइयों मिला होता है। बहुत ही बेस्ट खाद है। आपने यूरिया डाली होगी, लेकिन यूरिया की जगह ये बहुत ही बेस्ट खाद है। आप पहली खाद अपने गेहूं की फसल में इसको प्रयोग करके देखें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखे जाएगा। किसान भाइयों, तो चलिए मैं अब बात कर लूँ कि आपको गेहूं की फसल में पहला खाद अगर डालना है तो कौन सा लगाना चाहिए जिससे आपका पौधा जो सिंगल नज़र आ रहा है इसमें से लगभग 10 से 12 कल्ले बन जाएं। अगर 10 से 12 कल्ले किसान भाइयों बन जाएंगे तो बहुत ही अच्छा उत्पादन देखने को मिलेगा। किसान भाइयों, बात कर लें गेहूं की फसल में कौन सा खाद डालें। किसान भाइयों, ग्रोमो, किसान भाइयों इसमें जो है ग्रोमो में 20% जो है मैग्नीशियम और 20% जो है फास्फोरस पाया जाता है और सल्फेट की मात्रा किसान भाइयों 13% पाई जाती है। तो बहुत ही गेहूं के लिए बेस्ट खाद है किसान भाइयों। आप इसे एक बार डलवा के देखें, आपके गेहूं की फसल में इतने कल्लों का फुटा होगा कि आप यही कहेंगे कि हमारा खेत इतनी जल्दी कैसे भर गया। तो किसान भाइयों, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। लाइक के साथ साथ ज़्यादा से ज़्यादा हमारे किसान भाइयों को शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।